हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों 1992 में अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स ने एक कैंपेन चलाया और वो कैंपेन था, उसका नाम था back to sleep campaign. Back to sleep campaign के तहत उन्होंने ये रिकमेंड किया सभी पेरेंट्स को जिनके बच्चे छोटे थे, एक साल से कम उम्र के बच्चे थे, कि एक साल से छोटे बच्चे को हमेशा पीठ के बल सुलाएं, ना कि पेट के बल। अब इसके पीछे ऐसा रिकमेंडेशन उन्होंने क्यों दिया, इट वाज क्वाइट इंटरेस्टिंग. मैं आपको इसी वीडियो में उसकी पूरी जानकारी दूंगा। लेकिन लेटर ऑन जब इस मास लेवल पे इस प्रोग्राम को चलाया गया कि पीठ के बल बच्चे को सुनाना सुलाना है, तो लेटर ऑन ये देखा गया कि बच्चों के अंदर जो उनका पीछे का भाग था, जब उसे पीठ के बल सुला रहे थे तो ये जो पी, आ, सिर का जो पीछे वाला भाग था, ऑक्सीपिटल एरिया जिसे बोलते हैं, वो फ्लैट हो गया था। अब ये तो नेचुरल है, अंडरस्टूड है क्यों फ्लैट हो गया, क्योंकि बच्चों की सिर की हड्डियां जो हैं वो स्पंजी बोन्स हैं, वो जुड़ी हुई नहीं रहती हैं, गैप है, तो जहां पर प्रेशर पड़ेगा उस प्रेशर वाली जगह पर वो पार्ट फ्लैट हो गया और ऐसे बहुत से केसेज सामने आने लगे। और इस कंडीशन को, ये जो flat head हो गया है, इस कंडीशन को बोला जाता है पोजिशनल प्लेजियोकेफेली, पोजिशनल प्लेजियोकेफेली या flat head syndrome. तो दोस्तों पोजिशनल प्लेजियोकेफेली के पीछे कारण क्या-क्या हो सकते हैं? एक कारण तो जो मैंने आपके साथ अभी डिस्कस किया कि बच्चे की स्लीपिंग पोजीशन, यदि बच्चा एक ही पोजीशन में लंबे समय तक सो रहा है, चाहे वो पीठ के बल हो या साइड में हो, तो जहां पर दबाव पड़ेगा वहां से जो हेड है उसका, बच्चे का सिर है, वो चपटा हो जाएगा। तो एक कारण तो बच्चे का स्लीपिंग पोजीशन। दूसरा कारण प्रीमैच्योरिटी। जो बच्चे समय से पहले पैदा होते हैं, प्रीमैच्योर रहते हैं, उनमें ये पोजिशनल प्लेजियोकेफेली ज़्यादा देखी जाती है। और उसका कारण भी है कि कई बार ऐसे ज़्यादातर बच्चे जो हैं उन्हें अस्पताल में भर्ती होना पड़ता है, नर्सरी में रहना पड़ता है, एनआईसीयू में स्टे होता है कुछ दिनों का, और उनके मूवमेंट भी कम होते हैं। तो दूसरा कारण प्रीमैच्योरिटी। इसके अलावा जन्म से पहले ये प्लेजियोकेफेली प्रेजेंट हो सकती है बिफोर बर्थ, जैसे कि यदि मदर जो है उसकी पेल्विक बोन जो है उसका दबाव पड़ रहा है बच्चे के सर पे, या फिर ट्विन प्रेगनेंसी है, ट्विन प्रेगनेंसी में भी आपस में दबाव हो सकता है। अलावा एक बहुत बड़ा कारण है कि कई बार कुछ बच्चों की साइड की जो नेक मसल्स हैं वो टाइट हो जाती हैं या शॉर्ट रहती हैं, और इस कंडीशन को कहा जाता है टॉर्टिकॉलिस, जिस कंडीशन को बोलते हैं टॉर्टिकॉलिस। तो ऐसी स्थिति में बच्चा अपोजिट डायरेक्शन में हेड को मूव नहीं कर पाता है, जिधर मसल टाइट होती है उससे अपोजिट डायरेक्शन में वो हेड को मूव करने में उसे दिक्कत होती है और वो एक ही तरफ अपने हेड को रखता है। तो पेरेंट्स, ये जो पोजिशनल प्लेजियोकेफेली है इससे कैसे बचा जाए?
तो इसका सबसे बड़ा जो कारण था वो बच्चे का स्लीपिंग पोजीशन था। तो जब भी बच्चा सो रहा हो तो आप उसकी पोजीशन को हमेशा चेंज करते रहिए। ये सब जो बेस्ट प्रिवेंटिव मेजर है वो यही है कि आप थोड़ा ध्यान रखें, बच्चे की जो पोजीशन है उसे हर समय चेंज करते रहिए। उसके अलावा उसका जो टमी टाइम है, टमी टाइम मतलब जब बच्चा जग रहा हो तो उसे उसके पेट के बल पर लेटा दें। उससे वो कुछ एक्सरसाइज करता है, अपने सिर को लिफ्ट करता है, अपने गर्दन को उठाता है, हाथों को ऊपर उठाता है। तो ये टमी टाइम जो है ये उसकी हेड की जो स्ट्रक्चर है उसको मेंटेन करने के अंदर काफ़ी हेल्पफुल है। टमी टाइम के और भी बहुत फ़ायदे हैं, जैसे कि बच्चा जब ये सब एक्टिविटीज़ कर रहा होता है तो वो अपने आसपास सराउंडिंग की चीज़ों को देखता है, सीखता है, तो वो लर्निंग एंड डिस्कवरी वाला जो पार्ट है उसमें बहुत हेल्पफुल है। उसके अलावा उसके हेड के हेड को लिफ्ट करवा रहा है, गर्दन की जो मसल्स हैं उनको स्ट्रॉन्ग कर रहा है और शोल्डर एंड आर्म्स की जो मसल्स हैं उनको भी स्ट्रॉन्ग कर रहा है। तो tummy time is very good, इसे मोटिवेट कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा समय जब बच्चा जग रहा है तो उसे टमी टाइम के लिए दीजिए। तीसरा जो इसके अंदर हम बचा सकते हैं कि बच्चे को लेटाए कम से कम, जब भी बच्चा जग रहा है तो आप उसे होल्ड करके रखें। आप घूम रहे हैं या जितना आप टाइम स्पेंड कर सकते हैं तो बच्चे को होल्ड होल्डिंग वाला जो टाइम है वो बढ़ाइए। और जो मैंने आपको बताया टॉर्टिकॉलिस, जो शॉर्टनिंग ऑफ नेक मसल थी, टाइटनिंग ऑफ नेक मसल थी, अगर ऐसी कोई स्थिति है आपके, आपको लगता है कि बच्चा एक तरफ सर को कम घुमा रहा है और एक तरफ की मसल टाइट हो सकती है, तो अपने pediatrician को दिखाइए। और ऐसी स्थिति के अंदर जो भी फिजियोथेरेपी उसके साथ हो सकती है, जो स्ट्रेचिंग वाली जो एक्सरसाइजेज हैं जो आपके फिजियोथेरेपिस्ट के इंस्ट्रक्शन में होनी चाहिए, वो एक्सरसाइजेज आप स्टार्ट करें, क्योंकि टॉर्टिकॉलिस भी एक बड़ा कारण है ये पोजिशनल प्लेजियोकेफेली का। तो दोस्तों ऐसी कंडीशंस में कई बार जब ये Flat head syndrome ज़्यादा रहता है या ये ट्रीट नहीं हो पा रहा है तो कुछ हेलमेट्स भी आते हैं, वो हेलमेट्स बच्चे को पहनाए जाते हैं। तो वो हेलमेट जहाँ पर नॉर्मल एरिया होता है वहाँ ज़्यादा टाइट रहता है और दूसरी तरफ थोड़ा लूज़ रहता है, पर मोस्ट ऑफ द केसेज में इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आप ये सभी चीज़ें उसकी स्लीपिंग पोजीशन चेंज करेंगे, टमी टाइम अच्छा रखेंगे, होल्डिंग टाइम ज़्यादा रखेंगे, टॉर्टिकॉलिस का इलाज कर लिया जाता है, तो इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और धीरे धीरे जब बच्चा बैठना चालू करता है, फिर after the age of one year जैसे वो चलना है, खड़े होना है उसका, तो हेड की जो स्ट्रक्चर है वो अपने आप ठीक हो जाती है। और यदि कहीं पर हल्का फुल्का Flat head है भी तो कुछ समय आने पर वहाँ पर बाल आ जाते हैं और वो एरिया भी छुप जाता है।
तो इसके अलावा जो मैंने अपने इस वीडियो के शुरुआत में आपसे एक बात करी थी, एक कैंपेन जो चलाई गई थी अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक के द्वारा 1992 के अंदर, बैक स्लीप कैंपेन क्यों चलाई गई थी, अब मैं उसको थोड़ा सा क्लैरिफाई करता हूँ। देखिए, कुछ समय ये देखा गया था उस समय तक कि कुछ बच्चे जो एक साल से कम उम्र की एज के थे और उसमें भी वो बच्चे जो दो से चार महीने के आसपास की एज के थे, वो बच्चे सडनली जब अपनी स्लीप के अंदर थे, सो रहे थे और वो सडनली उनके अंदर डेथ हो गई थी। उस डेथ का कुछ कारण समझ में नहीं आ पा रहा था, अनएक्सप्लेन डेथ हुआ करती थी। लेकिन इस कंडीशन को बोला गया sudden infant death syndrome, SIDS, sudden infant death syndrome. जब इसको अच्छे से देखा गया कि क्या कारण हो सकता है, रिसर्चेज के अंदर ये पाया गया कि जो बच्चे अपने पेट के बल ज़्यादा लेटे हुए थे या पेट के ऊपर की पोजीशन में सो रहे थे, उनके अंदर ये केसेस ज़्यादा थे। तो ये सोचा गया कि शायद जब बच्चा पेट के बल अपना अपनी नींद लेता है तो उस पोजीशन के अंदर उसकी नींद बहुत गहरी होती है इन कंपैरिजन टू बैक। तो ऐसी स्थिति में जो ब्रेन है, जब भी यदि उसे लग रहा है कि कोई रेस्पिरेटरी वाला पार्ट है और उसको स्लीप के साथ जोड़ना है, सांस को स्लीप के साथ जोड़ना है, तो जब बच्चे को ये लगे कि नहीं, या लग रहा है कि सांस कम आ रहा है या शायद रेस्पिरेटरी डिफ़िकल्टी हो रही है, तो ऐसी स्थिति में ब्रेन से स्टिमुलेशन मिल जाता था और नींद खुल जाती है। लेकिन पेट के बल सोते हुए बच्चों के अंदर वो गहराई में सो रहे थे, वो इस चीज़ को शायद पकड़ नहीं पा रहे थे और उनके अंदर डेथ हो रही थी क्योंकि वो एक गहरी नींद में थे। जबकि पीठ के बल जब बच्चा सोता है तो ऐसी स्थिति में वो जल्दी जग जाता है। तो यहाँ पर ये डिसाइड करना था कि हमें गहरी नींद या गहरी या अच्छी नींद लेनी है या एक सेफ स्लीप लेनी है। तो सेफ्टी से तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ किया ही नहीं जा सकता। तो इसलिए उन्होंने ये एक कैंपेन चलाई थी कि सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम से बचने के लिए बैक टू स्लीप कैंपेन चलाई। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आपसे दो चीज़ों पर चर्चा करी है। पहली चीज़ तो flat head syndrome, positional plagiocephaly, कारण क्या हो सकते हैं और उसको रोका कैसे जाए। और दूसरा सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम, बच्चे को यदि पेट के बल पर सुलाया जाता है तो पेट के बल पर उसे सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम का एक खतरा रहता है। इसलिए बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा जब वो सो रहा है तो उसकी पोजीशन बैक वाली रहनी चाहिए और वो पोजीशन के अंदर आप चेंज करते रहेंगे, करवट दिलाते रहेंगे तो वो flat head वाला जो एक पार्ट है वो भी नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, कुछ ज़रूर जानकारी मिली होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.